हमेरो आपमियांत है आज म मानव साध्धे पांचव सुत्र मां चाच़ा बढूंच सुत्र मां दिर्ष्टी कोड़ इसे लाजा सारीरिक द्वार हरु मध्धे जेतन मुल द्वार आखार कान लाई इस ब्याक्खेमस समधने छुँ इसुत सबै इंडी द्वार महतु पुन छु इस मद्धे जेतन रूपमा सर्भादिक सक्रिये आखार कान इस द्विलाई अनुकूलता दीयो भने साधनामा अतेंद सहस्ता बंदा छु रव्मानिस अग्यांतामा फस्ने सबै भंदा मुखे द्वार इस द्विने हुन रूप आखाले देख्चा धनी कान ले सुन्च अता रूप रधनी देरिश्चे र आवाज इन द्विलाई इती सुभावीक गानु परो इती नैसर्गीक गानु परो इती अफनु पन प्रकिति प्रविति अफनु गूर धर्म सबैम जस्ता को तस्तै बिल्कुलै नांगो सक्ते उजागर भयो बने यो उधारो भय न बने यो बहिर बाट अरुद्वारा लादिये को शिंगारिये को इस तो भाई ना बने वेक्ति को बाले कालको निर्भरता बाट उसमान जुन असर पर्छ त्यों संस्कार ये इति सहाज्रुप माहर्ण न सक्छा रा स्वैच्छिक जिवन रा मानव विकास को सुभाविक बाटो मानिस आफैले तय गर्न सक्छा इसको लागी निर्भरता बंदेन यह दुई द्वार खुल न सक्यों खुलाओं न सक्यों यह दुई द्वार इति स्पस्ट भाय बने सब्थोग बयो इनी डुई द्वार ले अरु सारा उपाय को खोजी उपाय को लागी भौतारे नुपार्ने छाई न गुरु न शास्त्र अतह अब आखामा जाऊं अब येसलाई ये सईदान्तिक ब्याक्या मात्र हैना अभ्यास गर्ने छाऊं येस शुत्रको अर्थ हो बेक्ति अभ्यास द्वार अनुभाब गरोश शिद्धान्तता रूप जो आखाको काम छो तियो एती स्पस्ट होश्ट एती सभाविक होश्ट एसमां शरीर को कपडा द्वारा जुन जुन जे जस्तो हामें अहले बने काचाँ तियो पूर रूपले समापत होश्ट हामें ले नांगों शरीर देखन सकते नुँए बाहिर को रूप नहीं जस्तोचा तेस्ते देखना सक्देनौ तेपनी शरीर, अपने शरीर, मानब को शरीर यो की कठी नाई मानिसली उपजायो इसको कारण छो इरेर्या मात्र कहियो उन्न तेसको कारण सहित इसको हल भय बने मानिसली छोपेर अपने नांगो इस पस्टता देखना सक्च शरीर लाई छोपेर अपने नांगो इस पस्टता देखना को लागी शरीर लाई ढाकनू पने कारण कहां बाट आयो इसको साथ सामारी योन ब्यक्ख्यामा अगरी साके कुछ अब इसरी नहीं आमीले शरीर मात्र हाईना अनुहार लाई पने श्रिंगार अनि इस थोपनू पने कपड़ा लाई पने फैसन रंग रूप को रंग रूप मा यहां जुन मानिस को भोग छा जुन सिर्जन सीलता यसमा लाग छा युवा आपनू ठाव मा छा रंग मा रमावने भोग यसको आपना स्थित्तो आपना अर्थाष तर यसलाई हमले दुरुपयोग नगर बास्तविक सत्य लाई इसले नचपस बास्तविक सत्य सहित्त को रंग भोग रूप को भोग त्यों होस। श्रिंगार द्वारा अनुहार लाई हमले बनाऊंचों त्यस भित्र को सत्तेता अनि शरीर को नाम को शुरूप को सत्तेता है आपनों शरीर माता हमें इती विक्रीत शाओं पने और शारा रूप लाई हमले इसते बनाया काँचों विज्ञांद्र परभी देले बस्तु ले शारा जगत परकृति को रूप लाई नहीं हमले आपने अनुहार इस शरीर लाइठाकिये को कपडा श्रिंगार इस कपडाले हमले आपनों वास्तबीक शुरूप लाई जस तु देखने इच्छे राखे काचों इस ते इच्छे परकृति तो वास्तबीक शुरूप लाई देखना मापने यही नहीं च्छ हर भोग यहां सानु चर द्वार चाहिए ना जहां माने इसले सत्यलाइठ चियाओना सकोष देखना सकोष सहरी करों अनि भोगाई का सबही साधन बस्तो प्रप्रगिदी सबही है मिली प्रगिदी को बास्तबीक शुरूप लाई देखना बादा बंचीद् गर्ने खाल को बनाएका छू रहा इसमा थी नहीं हामरो लगाप शंसकार छू तब यू छाणा सम्म जिवन को विकास संभव चाईना भाउती की विकास को बास्तबीक्ता हो यो तर जिवन विकास इसले बंदा गरिदीच जिवन विकास भाईपची जिवन ले जस्तो शत्तेस्ते देखना सकने भाईप तिस योग्यता भाई सिमात्र बाहिर भावतिक रूपमा जे जस्तो भाईपची चल तर जू बेक्ती जिवन विकास को सुभाविक मारगमा नहीं छाईना रत्ति हां जाने कुनी गुंजा इस नहीं चाहिए ना फिरी बाहिर इस तो अबास तो बेगता इसलिए आखा को पूरी रूप जगत नहीं कुरूप बनाई दिये कुछ इस कुरूप तालाई देखे रहा हमी मानव विकास मा संगलब नहुना सलदे नहुं अधा इसको पहिचान रूप को बास्तविक्ता को पहिचान जिबन विकास को पहिल सर्थ हो अब कान लाई लियूं धोनी आवाज रूप जश्टाई धोनी बनी उतिनी महत्तोपन अच्छ आमिले क्या सुन्छाँ और सुनाई द्वारा क्या बुच्छाँ अजयो सब्द को अर्था जुन्छा जब हमी जब मानीश सब्द को उपयोग करना लाग्यों तब ध्वनी को महत्तोप दे रहिचा तमानेश इसमा प्वाश्यो संद द्वारा ध्वनी को जण भास्तविक शुरूपो त्यो बिगरियो आमिले व्याक्ख्या करने माब ध्वनी लाग्या करना ना पने भयाज लाग्या करना पने भयाए आमिली रूपमा सब्द जे देखचाऊं तेस सब्द लाने ब्याख्याता गणु पर्ष। मानिश को आखा सब्द में गरा ठोकिन ज़। मानिश शहर मा पाटो मा एर्द इछ बने जहां लिखिये को पोस्ट आशा तेहां उसको आखा गई हाल ज़। फिरी थेश सब्द ले मानिश तेस सब्द मा भष। अब तेस को आर्थ। इसली बास्तवी रूप यामिली भोगन पाउं देनों। तेहां पनी ब्याख्या गणु पने होन्ज। ब्याख्या गडिये न फने फिरी यांत्रिक भई हो। इसरीने सब्दमा धनी द्वारा पनी यही हालत छ। इसको लागी आवाज मा बिचरां गनसक्नी छेमता बन्नुपने हुँँच। अब आखाको अभ्यास मा जस्तो एउटा रूप लाए एक टक ले देखने अभ्यास रो आखाको पूरा एरिया मा समग्र लाई हेरने अभ्यास गये का दोईतीन बैख्या मा मले दोईले समयटे को थिये एदी त्यूछे माता भयो भने आमीले रूप लाई खोताले रावास्त भीकता समाझ जाना सक्च। इसते ही आवाज कान माग विचरों आवाज माग विचरों गनशक ने छे मता भय पछी आमीले दोणी लेपने ते ते धेरे बंधन दिने छाए पहिला था अब धनी कस्तो धनी सुनने तियो अनुकूल बनन पड़ा जिवन विकास को अनुकूल धनी को मात्र उपयो गन पड़ा चुन धनी आपना अनुकूल छाए ना तेस भाटा बंचन पड़ा फिरी यो सामाजीक राजनाइटीक रभीर जन्ने भाईबने इसलाई नियमन गरनु परे या साधकत तो साधना रहां दा सम्म एकांत नहीं सही अतह आवाज लाई पनी कान लाई जस्ते एवटा आवाज लाई सुन्दा सुन्दै अम्मक्त आईस्ते थी फिरी त्यों आवाज अनुकूल आवाज होश्य ज्यान को उपदेश को बाड़ी होश्य परतच्छी गुरु अर्थाज जिवित इस्षोर को सानित देमा रहे रहां यस्ते ही ज्यान चर्चा उपदेश सुन्दा सुन्दै आखाको एक टक चस्ते कान को एक टक त्वारा सुन्दा सुन्दै मुक्ति या समग्र आवाज मां विचारण इन तुबही छे मता बनावनु पर इसले अभ्यास त्वारा इसले पनी अभ्यास में ढालनु पार ने जा इसले पर्तिकूल आवाज परेको ठाओं मां गयरे पनी अभ्यास गर दाई सबै धोनी मां विचारण कर न सकने कुनी पनी ही धोनी युटा धोनी मां नफस ने इस्तो इस्तिती बनावना सके मुफाने परी एक गान्त को आव सेकता परने जाए पहिलातस धने आपना अनक्टूल होज स्थ ने यश्तो बादान एंटा बाधय साधना और योग मां ल्याउं या इसको धोनी मा धोनी सुन्नों को लागित तेश संगीत महोल मा जाओं जशरी भाईबन संगीत बद्ध धोनी सबैले अनुको लागज जो असांती दाइक उतेजना दाइक नहोस जो आत्मी होस सांती पुर्वक सास्त्री संगीत जस्त संगीत को आंगले जयविक्तामा बैग्याने क्रूपले उपयोग गरेरने परमारित भैसकेको छ जहां सास्त्री संगीत सांत संगीत देन छ तेहां अन्नको उत्पादन दुबबर भैको जड़ जहां असांत युपतस हाईरारिकी मच्चाओने संगीत देन छ तेहां कौम फल उत्पादन भैको यूतो विज्ञान ले नहीं जानी सब सकेको छा कि धोनी को महत्तु नहीं कि होन्च युटा बनस्पादि मां था एस तो देहन सक्षम भने मानाव हामिलाइद भानेज अनकुल धनी या अनी चित धनी को असर अधा एस मापने एती समयदन सील बनों बरू एकांत नहीं सही फेरी अभ्यास को लागी हैर्यार की भीड मां जानू नहीं परनेज तेहां गयर अभ्यास त्वारा जस्तशुकी धनी मां विचरों गर्में सकने छे मता बनावनों नहीं परनेज यू बर्तमान सभ्यताकों पर हरिष्टिती जनेत बातेता हो अतहा ये शरी हमेले आखार कां लाई अनकूल बनावन सक्के मभानें तक जिबन को मारग सुभावेक बन्दाच आजुक लाई ये दिने अतही मैज हो अनकूल डई अतशाडा ये ये झारा हुआज को से नहीं तकततते बनावनों तकतता है